नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सौरभ और स्वागत है आपका Magadh Education में। आज से ठीक दो दिन पहले 17 सितंबर 2024 को जब पूरे भारतवर्ष में नरेंद्र मोदी का बर्थडे सेलिब्रेट किया जा रहा था, ठीक उसी दिन इंडिया से लगभग हजारों किलोमीटर दूर Lebanon के अंदर pager attack होता है दोस्तों। तो आखिरकार ये pager होते क्या है, ये जो pager attack किया गया Lebanon के अंदर Hezbollah के ऊपर, ये किसके द्वारा किया गया दोस्तों, और आखिरकार ये कैसे एक मोबाइल फ़ोन से अलग होता है दोस्तों। यहाँ पे तो बहुत कुछ है जानने के लिए वीडियो में। और आप ये जो pager attack है ये पहले कभी इतिहास में आपने नहीं सुना होगा, ये काफ़ी ज़्यादा अनप्रेसिडेंटेड है दोस्तों, जो कि यहाँ पे पूरी दुनिया भर में सुर्खियाँ बटोर रहा है। यहाँ पे आपको बता दें इस pager attack के कारण लगभग लगभग तीन हज़ार से ज़्यादा लोग इंजर्ड हो गए हैं और लगभग दस लोगों का यहाँ पे देहांत हो चुका है दोस्तों। और ये जो यहाँ पे अटैक किया गया है ये कह लीजिए कि मिडिल ईस्ट को और ज़्यादा केओस के अंदर ढकेल देगा दोस्तों। जैसा कि आप देख सकते हो, Israel will certainly receive its punishment Hezbollah after pager attack. तो आप समझ गए होंगे कि ये जो pager attack किया गया है ये इसराइल के द्वारा किया गया है दोस्तों। इसराइल की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है दोस्तों मोसाद, जो कि दुनिया की one of the top most powerful intelligence agency के अंदर आता है। अगर जो हम दुनिया के और अलग-अलग देशों के इंटेलिजेंस एजेंसी की बात करें तो आप देख सकते हो सी एस I S जो कि है कनाडा का, मोसाद है जो कि इसराइल का, और ये सबसे ज़्यादा पावरफुल है दोस्तों। इवन जो अमेरिका का यहाँ पे इंटेलिजेंस एजेंसी है सी आई ए, उससे भी ज़्यादा पावरफुल माना जाता है। ये कब कौन सा चाल चलेगा बिल्कुल भी लोग यहाँ पे कह लीजिए कि पहले नहीं पता कर सकते हैं। उसके बाद आता है इंडिया का रॉ, पाकिस्तान का I S I और अमेरिका का आपने जाना यहाँ पे सी आई ए। तो आप गौर कीजिएगा दोस्तों, जो इसराइल का इंटेलिजेंस एजेंसी है या फिर जो खुफिया जिनको हम एजेंसी बोलते हैं, जो कि कुछ इसी प्रकार के कॉन्फिडेंशियल जानकारी यहाँ पे इकट्ठा करते हैं और इनके जो एजेंट है वो दुनिया भर में लगातार यहाँ पे पैतरे मारते रहते हैं यहाँ पे। तो गौर कीजिएगा यहाँ पे कि जो मोसाद है ये इंटेलिजेंस एजेंसी, यही जो है एक एक्सप्लोजिव जो डिवाइस है दोस्तों, यहाँ पे एक्सप्लोजिव मटेरियल है वो इस pager में जाकर यहाँ पे इंप्लांट कर देता है एक स्विच के जरिए, जिस स्विच को यहाँ पे कह लीजिए कि ट्रिगर किया जा सकता था रिमोटली, दुनिया के किसी भी कोने में बस एक उसमें मैसेज भेजना था दोस्तों, और कह लीजिए कि यहाँ पे वो जो डिवाइस लगा हुआ था, जो एक्सप्लोसिव डिवाइस लगा हुआ था, वो डेटोनेट कर जाता और ये ब्लास्ट कर जाता। और कुछ इसी प्रकार से हुआ दोस्तों। आपको बता दें कि ये मोबाइल फोन के तौर पर यहाँ पे आज से ठीक तीस चालीस साल पहले बहुत ज़्यादा यूज किया जाता था। यहाँ पे आपको बता दें कि जो pager होते हैं इसके जरिए आप कह लीजिए कि वॉइस मैसेज या फिर टेक्स्ट मैसेज यहाँ पे भेज सकते हो दोस्तों यहाँ पे, है ना। तो इसी को यूज काफ़ी ज़्यादा किया जाता है आज Hezbollah के द्वारा, क्योंकि उनको डर है कि मोबाइल फ़ोन का अगर जो वो यूज करेंगे तो इसराइल की जो इंटेलिजेंस एजेंसी है जो कि दुनिया भर में काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है और इनकी इंटेलिजेंस जो इनकी जो खुफिया जानकारी इकट्ठा करने की जो पावर है दोस्तों वो काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पे, तो वो मोबाइल फ़ोन को किसी ना किसी रूप में यहाँ पे ट्रेस कर ही लेते हैं यहाँ पे। इसीलिए वो आज भी यहाँ पे मोसाद के डर से कह लीजिए कि मोबाइल फ़ोन को यूज नहीं करते हैं, बल्कि वॉकी टॉकी यहाँ पे pager को यूज करते हैं दोस्तों। और ये pager मंगवाया गया था ताइवान से यहाँ पे, और ताइवान के फैक्ट्री में जाकर जहाँ पे इसको मैन्युफैक्चर किया गया था, मोसाद के जो एजेंट है वो करीब पाँच हज़ार pager के अंदर अपना जो एक्सप्लोसिव डिवाइस है वो कह लीजिए कि इम्प्लांट कर देते हैं, और ये बैटरी के बगल में ही लगाया जाता है दोस्तों। और बैटरी के बगल में एक स्विच डाल दिया जाता है जो कि यहाँ पे एक मैसेज को रिसीव करेगा और जैसे ही pager वो मैसेज को रिसीव करेगा यहाँ पे शुरू में तो रिंग करेगा और रिंग करने के बाद यहाँ पे कह लीजिए कि वो डेटोनेट करके ब्लास्ट कर जाएगा यहाँ पे, जिसके कारण यहाँ पे कह लीजिए कि जो Hezbollah के एजेंट है जो कि ये डिवाइस को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे यूज करते हैं, उनके कह लीजिए कि पूरे जो हाथ है, चेहरा है और जो स्टोमक है, इसके पूरे चिथड़े से उड़ गए यहाँ पे। आपको हम वो बाकायदा पिक्चर नहीं दिखा सकते, काफ़ी ज़्यादा इनह्यूमेन है दोस्तों। आज जिस प्रकार से इसराइल कह लीजिए कि सीरिया के अंदर, Lebanon के अंदर और यहाँ पे गाजा के अंदर अटैक कर रहा है, इसको देखकर यही लग रहा है कि जो इनह्यूमेन है, जो अमानवीय यहाँ पे कह लीजिए कि वो आज नॉर्मलाइज हो चुका है दोस्तों यहाँ पे, है ना, देख सकते हो यहाँ पे। और इसको लेकर यहाँ पे Hezbollah ने काफ़ी बड़ा एक स्ट्रॉन्ग रिटेलिएट किया है यहाँ पे कि इसके लिए इसराइल को जरूर यहाँ पे कड़ा से कड़ा पनिशमेंट यहाँ पे झेलना पड़ेगा दोस्तों। तो आपने जाना यहाँ पे कि ये pager attack होते क्या है, है ना, ये pager होता क्या है और अपने दुनिया के कुछ चुनिंदा जो इंटेलिजेंस एजेंसी है उसके बारे में जाना। और एक बार आप यहाँ पे मैप पे भी देख सकते हो बाकायदा, ये आप देख पा रहे होंगे इसराइल, और इसराइल के इस हिस्से में जो गाजा है जहां से हमास ऑपरेट करता है, और ये जो पूरा वॉर स्टार्ट हुआ वो इसराइल और गाजा के बीच में ही हुआ था। यहाँ पे इसराइल की जो आईडीएफ है, इजरायली डिफेंस फोर्स, और साथ में यहाँ पे जो गाजा का एक तरीके से कह लीजिए कि ऑर्गेनाइजेशन है हमास, उसके बीच में लड़ाई हुआ। लेकिन अब तरीके से कह लीजिए कि यहाँ पे ये वॉर काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंड करता जा रहा है और अब इसमें लग रहा है कि जो Lebanon है और जो ईरान है वो पूरी तरह से इन्वॉल्व होने वाला है दोस्तों। तो आपको इस हिस्से में दिखाई दे रहा होगा यहाँ पे Lebanon है दोस्तों, और Lebanon के अंदर एक कह लीजिए कि ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम Hezbollah है, जो कि ईरान का एक प्रॉक्सी है दोस्तों। तो जो कह लीजिए कि यहाँ पे ईरान है वो इसराइल के साथ डायरेक्टली किसी वॉर में इन्वॉल्व नहीं होता है, बल्कि यहाँ पे जो ईरान का एक कह लीजिए कि यहाँ पे प्रॉक्सी है जो कि Lebanon के अंदर से कह लीजिए कि ऑपरेट करता है और लगातार ये इसराइल के ऊपर कई सारे अटैक भी यहाँ पे करता रहता है और इसराइल भी इसके ऊपर करता रहता है दोस्तों यहाँ पे। तो ये जो इसराइल ने pager attack किया है ये कह लीजिए कि यहाँ पे सीरिया के अंदर और साथ में Lebanon के अंदर किया है, और जो इसका मेन टारगेट था वो टारगेट था यहाँ पे Hezbollah के एजेंट को यहाँ पे कि साइलेंटली यहाँ पे इन लोगों को किल कर देना दोस्तों। और इसको लेकर एक नया वॉरफेयर यहाँ पे बताया जा रहा है, साइकोलॉजिकल वॉरफेयर दोस्तों। अभी तक आपने नाम सुना होगा यहाँ पे न्यूक्लियर वॉरफेयर, यहाँ पे आपने सुना होगा बायो टेरर, बायो वॉरफेयर, यहाँ पे केमिकल वॉरफेयर होता है, एक नए तरीके के यहाँ पे लेके आए गए हैं साइकोलॉजिकल वॉरफेयर दोस्तों यहाँ पे, है ना। तो चलिए और भी कई सारे यहाँ पे जानकारी है इस वीडियो में, चलिए और आगे यहाँ पे हम देखते हैं। जैसे कि आपने मैप पे देख ही लिया होगा कि ये जो इसराइल है और इसके इस हिस्से में गाजा है, तो अभी तो इसराइल और गाजा के बीच में चल रहा था, लेकिन अब जिस प्रकार से यहाँ पे इसराइल के द्वारा अटैक किया गया है Lebanon के अंदर, जो कि यहाँ पे Hezbollah है यहाँ पे ऑपरेट करता है, और Hezbollah डायरेक्टली उसका लिंक है किसके साथ, तो ईरान के साथ दोस्तों। और आपने जाना होगा कि जो एक तरीके से कह लीजिए कि हमास के चीफ लीडर थे दोस्तों, वो कह लीजिए कि यहाँ पे ईरान गए हुए थे विजिट पे अपने, और ईरान के अंदर यहाँ पे इसराइल के द्वारा यहाँ पे उनको अटैक करके मार दिया जाता है यहाँ पे। तो कह लीजिए कि ईरान कह लीजिए कि कब एक तरीके से कह लीजिए कि इसराइल के ऊपर फुल फ्लेजेस वॉर डिक्लेयर कर दे, ये कह लीजिए कि यहाँ पे काफ़ी यहाँ पे ये हो गया है दोस्तों, यानी कि बहुत कम समय अब यहाँ पे है जब यहाँ पे आप देखोगे कि एक फुल फ्लेजेस वार यहाँ पे डिक्लेयर हो सकते हैं अगर जो इससे पहले कुछ नहीं एक्शन लिया गया दोस्तों। अगर जो इस पर अमेरिका यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं होता है और पूरी तरह से अगर जिसको सीज फायर नहीं किया जाता है तो ये जो वॉर है वो और लंबा खींच सकता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो बाकायदा एक वॉकी टॉकी की तरह दिखता है ये जो pager होता है दोस्तों, और इसके ऊपर आप देख सकते हो कि एक जैसे कि मैसेज फ्लैश कर रहा है, all fire team member should report to phone. आप देख सकते हो यहाँ पे कि इस प्रकार के कुछ यहाँ पे शॉर्ट मैसेजेस यहाँ पे आते हैं, अलर्ट सिस्टम की तरह भी यूज किया जाता है और इसको ट्रेस नहीं किया जा सकता है, इसलिए काफ़ी ज़्यादा इसको लोग यहाँ पे यूज करते हैं इमरजेंसी के सिचुएशन में भी। और आज से 30-40 साल पहले तो यहाँ पे नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इसको यूज किया जाता था दोस्तों, लेकिन जब से यहाँ पे मोबाइल फ़ोन का कल्चर आया उसके बाद यहाँ पे इसका यूज लगभग लगभग न के बराबर हो गया। हर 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 जगह लोग यहाँ पे आज कह लीजिए कि यहाँ पे मोबाइल फ़ोन यूज करते हैं, लेकिन यहाँ पे जो hezbollah है जो कि प्रॉक्सी है ईरान का, ऑपरेट करता है Lebanon से, वो आज भी यहाँ पे इसी को काफ़ी ज़्यादा संख्या में यहाँ पे यूज करता है दोस्तों यहाँ पे। और इसी के अंदर वो कह लीजिए कि यहाँ पे जो माल फंक्शन करके यहाँ पे भेजा गया था लिंक करके मैसेज, और यहाँ पे वही डेटोनेट आगे करवाया यहाँ पे। चलिए आप देख सकते हो exploding pager psychological warfare Israel attack on Hezbollah दोस्तों। तो सबसे पहले हम समझेंगे कि how did the pager and walkie talkie explode. तो ये जो यहाँ पे आप गौर करिएगा कि आखिरकार सबके जैसा अगर जो हम मोबाइल फ़ोन की बात करें तो अचानक से ऐसा नहीं हो सकता है कि पाँच हज़ार लोगों का मोबाइल फ़ोन है अचानक से ब्लास्ट कर जाए दोस्तों यहाँ पे, है ना। लेकिन ये पहली बार ऐसा हुआ है कि जो कि मोबाइल फ़ोन की तरह होता है अचानक से यहाँ पे एक ही बार में यहाँ पे सारे लोगों का जो यहाँ पे वॉकी टॉकी के रूप में जो pager था वो अटैक था कर गया दोस्तों। और जैसा कि आपने यहाँ पे सबसे स्टार्टिंग पिक्चर में आपने देखा होगा, इसको लोग कहाँ पे लगाते हैं तो बाकायदा अपने कमर में लगाते हैं या फिर हाथ में लेकर घूमते हैं दोस्तों। और आपके हाथ में रखा हुआ कोई जो डिवाइस है जिसको आप एक फ़ोन समझकर यहाँ पे यूज कर रहे हो, वो कब एक एक्सप्लोडिंग डिवाइस बन जाए दोस्तों, कब एक वेपन का रूप ले ले, ये बिल्कुल भी आप यहाँ पे अंदाजा पहले नहीं लगा सकते यहाँ पे। और ऐसा ही कुछ देखने को मिला यहाँ पे, आप देख सकते हो कि a small amount of explosive were planted inside a new batch of 5000 pager ordered by the Hezbollah for its member। आप देख सकते हो कि जो यहाँ पे hezbollah है दोस्तों वो अपने मेंबर के लिए लगभग लगभग 5000 नए pager के बैच को यहाँ पे डिमांड किया था, एक तरीके से इंपोर्ट करवाया था अपने देश के अंदर। कहाँ से दोस्तों, तो ताइवान से यहाँ पे, है ना। तो ये जो pager मैन्युफैक्चर करता है ये ताइवान बेस्ड कंपनी करता है, उस कंपनी का नाम भी जानेंगे यहाँ पे, ये अपोलो करके है यहाँ पे। तो वो जो कंपनी है लगभग लगभग पाँच हज़ार जो है वो यहाँ पे नया बैच ऑफ जो pager है वो hezbollah को भेजा था hezbollah के डिमांड पर दोस्तों यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे ये बात पहले ही पता चल गया था इसराइल के जो इंटेलिजेंस एजेंसी है, क्योंकि उनको बहुत समय से आभास हो रहा था कि जो hezbollah है वो मोबाइल फ़ोन को यूज नहीं करते हैं, अदरवाइज हम अब तक हम यहाँ पे ट्रेस कर चुके हो। तो दोस्तों जैसे कि आपने पेगासस वार के बारे में नाम सुना होगा, तो यहाँ पे जो एनएसए ग्रुप के द्वारा बनाया गया था वो भी इसराइली यहाँ पे कंपनी के द्वारा ही बनाया गया था। तो इसराइल का कह लीजिए कि यहाँ पे संख्या में यहाँ पे लोग काफ़ी कम है, लेकिन यहाँ पे बुद्धि से यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन उनकी बुद्धि एक तरीके से कह लीजिए कि विनाशकाली विपरीत बुद्धि की यहाँ पे और जाता जा रहा है यहाँ पे, है ना। तो देख सकते हो यहाँ पे कि जब hezbollah ने ऑर्डर किया था ये ताइवान से कि उनको एक 5000 नया यहाँ पे pager चाहिए, तो यहाँ पे कह लीजिए कि उससे पहले ही जो मोसाद के एक तरीके से कह लीजिए कि जो टीम मेंबर थे वो इरा वो ताइवान पहुँच जाते हैं उस कंपनी में जहाँ पे इस pager को मैन्युफैक्चर किया जाता है दोस्तों। और यहाँ पे कह लीजिए कि चूंकि जो इसराइल है वो कह लीजिए कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा उसका लिंक है अमेरिका के साथ और अमेरिका का ताइवान के साथ काफ़ी अच्छा बनता है, तो कह लीजिए कि नेगोशिएशन करके यहाँ पे जो ये मोसाद वाले थे वो कह लीजिए कि वहाँ पे जो मैन्युफैक्चर कर रहे थे उनसे यहाँ पे समझौता वगैरह कर लिया, मशवरा कर लिया यहाँ पे, और साथ में यहाँ पे वो जो डिवाइस था उसको इम्प्लांट कर दिया। और इसके बारे में जो ताइवान है उसको भी पता नहीं चल पाया यहाँ पे कि आखिरकार ये जो डिवाइस इंप्लांट किया जा रहा है या इसराइल के द्वारा या आखिरकार ये डिवाइस करेगा क्या यहाँ पे आगे चलकर यहाँ पे, लेकिन ऐसा कर दिया गया दोस्तों। और वो जो लिथियम आयन बैटरी रहता है या फिर जो बैटरी रहता है इसी का एनर्जी यूज करके ये जो डिवाइस उसमें लगाया गया एक्सप्लोसिव डिवाइस, ये कह लीजिए कि विस्फोट कर गया और इतने सारे लोग यहाँ पे एक साथ इंजर्ड हो गए दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हो, according to a senior Lebanese security source who spoke to the Reuters news agency, Israeli intelligence services were responsible. उनका कहना है कि पूरी तरह से इसको, इसमें जो यहाँ पे इजरायली जो इंटेलिजेंस सर्विस है वो इसमें इन्वॉल्व है दोस्तों। The Mossad injected a board inside of the device. आप देख सकते हो कि वो जो यहाँ पे pager है जिसको डिवाइस बोला जा रहा है उसके अंदर एक बोर्ड को यहाँ पे इंजेक्ट कर देता है, इंप्लांट कर देता है, और एक स्विच के साथ दोस्तों यहाँ पे जो स्विच या फिर जो एक तरीके से कह लीजिए कि यहाँ पे बोर्ड है एक मैसेज को रिसीव करेगा और जैसे ही वो मैसेज को रिसीव करेगा यहाँ पे या फिर कह लीजिए कि कोड को सेंड किया जाएगा, वो एक तरीके से कह लीजिए कि यहाँ पे एक्टिवेट कर जाएगा और डेटोनेट कर जाएगा और एक एक्सप्लोसिव डिवाइस का रूप लेगा। That has explosive material that receive a code. आप देख सकते हो कि वो जो बोर्ड है जिसके अंदर एक्सप्लोसिव मटेरियल रखा गया है वो एक कोड रिसीव करेगा, उसको इसी प्रकार से डिजाइन किया गया। It's very hard to detect it thoroughly than any means even with any device और स्कैनर। आप देख सकते हो, और ना वो उसमें जो डिवाइस रखे गए हैं उसमें जो एक्सप्लोसिव मटेरियल रखा गया है उसको किसी भी स्कैनर से पकड़ा नहीं जा सकता है, किसी भी स्कैनर से उसको डिटेक्ट करना काफी ज्यादा इम्पॉसिबल था दोस्तों। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि वो pager पे जब यहाँ पे मेटल डिटेक्टर टेस्टिंग वगैरह करोगे तो आप पकड़ में आ जाएगा कि इसके अंदर कोई बॉम्ब सा कोई डिवाइस रखा हुआ है, बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि उसका साइज ही इतना यहाँ पे छोटा होता है दोस्तों। यहाँ पे जैसा कि आप बाकायदा यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो आपका रहा pager रहा और इसमें इस प्रकार के एक मैसेज देखने को मिला दोस्तों। तो यहाँ पे जो Hezbollah के मेंबर थे उनको लगा कि उनका जो टॉप कमांडर यहाँ पे वहां से मैसेज आया होगा, लेकिन इस मैसेज के आने के बाद यहाँ पे जोर जोर से यहाँ पे ये बीप करने लगा और जैसे ही ये बीप करने लगा तो Hezbollah के जो मेंबर थे वो अपने जेब से निकाल कर ये जो डिवाइस था उसको अपने चेहरे के करीब लाकर देखने लगे आखिरकार ये बीप क्यों कर रहा है, और जैसे वो लाकर देखने लगे दोस्तों ये ब्लास्ट कर गया। तो देख सकते हो यहाँ पे इसराइल ने कितना ज्यादा यहाँ पे चाल चला कि वो उनके जेब पे फटेगा तो ज्यादा असर नहीं करेगा, कह लीजिए कि उनका आंख वगैरह प्रोटेक्टेड रहेगा, लेकिन अगर जो चेहरे के आगे लाकर वो इस प्रकार से यहाँ पे रखेंगे तो ब्लास्ट करेगा। इसीलिए सबसे पहले यहाँ पे बीपिंग साउंड यहाँ पे बज कर आया, काफी जोरों शोरों से यहाँ पे बजने लगा और जैसे वो अपने चेहरे के सामने लेकर आए ये ब्लास्ट कर गया दोस्तों। इस pager का नाम क्या है तो अपोलो ए ए आर नाइन टू फोर करके pager है, जिसके अंदर आप देख सकते हो कि ये 90 ग्राम का weight rechargeable lithium battery powered होता है दोस्तों। यहाँ पे 90 ग्राम का इसके अंदर बैटरी होता है जो कि लिथियम आयन बैटरी रहता है, जिसको आप चार्ज भी कर सकते हो। आप देख सकते हो a message appearing to be from Hezbollah leadership reportedly cause the pager to detonate. लगातार यहाँ पे मैसेज आए जा रहे थे Hezbollah के मेंबर के पास उनके इस pager में, और उनको पता नहीं चल पाया कि ये आखिरकार ये आगे चलकर कुछ चंदों मिनट में एक एक्सप्लोसिव डिवाइस बनने वाला है दोस्तों। आप देख सकते हो कि लगभग लगभग 3:30 में, 17 तारीख के 3:30 बजे यहाँ पे कह लीजिए कि इस प्रकार से ये डेटोनेट होना शुरू हुआ यहाँ पे, और कई सारे लोग यहाँ पे इंजर्ड हो गए। Where did the device come from, है ना, जैसे कि हमने शुरू में बात कर ली यहाँ पे कि ये ताइवान ही यहाँ पे इसको मैन्युफैक्चर करता है, लेकिन ताइवान का जो कंपनी है उसको इस रिपोर्ट, जो रिपोर्ट निकल कर आ रहा था कि ताइवान से यहाँ पे समझौता कर लिया गया था मोसाद के द्वारा, इसको रिजेक्ट कर दिया गया। और ताइवानीज कंपनी का कहना है कि ये जो यहाँ पे डिवाइस मैन्युफैक्चर किया गया था ये यूरोप में किया गया था, लेकिन यूरोप की जिस कंपनी ने इसको मैन्युफैक्चर किया था उसके पास राइट था, उसके पास लाइसेंस था, जो कि उन्होंने हमारी ही कंपनी से ले रखा था। आप देख सकते हो The walkie-talkie are understood to have been bought about the same time as the pager, and the image of the device examined by the Reuters showed an inside panel labeled ICOM and made in Japan. अगर इसको जब सही से ऑब्जर्व किया गया तो इसमें लिखा हुआ था मेड इन जापान करके दोस्तों। ICOM, ICOM said in a brief statement on its website that it is aware of media report that walkie-talkie with a sticker bearing its logo had exploded in Lebanon. We are currently trying to establish the fact and will provide update on our website as new information becomes available. आप देख सकते हो कि जब यहाँ पे सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा एक तस्वीर वायरल किया जा रहा था यहाँ पे उसी वॉकी टॉकी, उसी pager को लेकर जिसके नीचे लिखा हुआ था मेड इन जापान और आईकॉम लिखा हुआ था। इसके बाद यहाँ पे आईकॉम के यहाँ पे जब ये रिपोर्ट यहाँ पे पड़ा दोस्तों कि मेरे ही नाम, नाम की कंपनी से काफ़ी ज़्यादा ये फैलाया जा रहा है, तो उन्होंने कहा कि हम करेंटली इसको कह लीजिए कि स्टैब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या ये जो है वो फैक्चुअल है कि नहीं दोस्तों। The wireless communication company based in the western city of Osaka has offices in several other country including the US, Germany and China. The firm has previously said the production of model इतना which appear to be the model image seen by the Reuters. आप देख सकते हो यहाँ पे उनका, अ, ना केवल जापान के अंदर है बल्कि कई सारे और कंपनी यहाँ पे देशों में भी इनकी कंपनी है दोस्तों। चलिए यहाँ पे देख सकते हो कि जो Hezbollah है उन्होंने यहाँ पे 5000 pager को एक तरीके से कह लीजिए कि, अ, ऑर्डर किया था, जो ताइवान बेस्ड कंपनी है, जो कि, अ, एक कंपनी का नाम है गोल्ड अपोलो, और यही वो मैन्युफैक्चर करती है। तो ये जो pager है वो किस कंपनी के थे, गोल्ड अपोलो करके था दोस्तों यहाँ पे। According to the Lebanese official and it was this new device that exploded. Other sources told Reuters that the pager had been brought into the country northern hemisphere spring. आप देख सकते हो कि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर से इसको यहाँ पे Lebanon के अंदर मंगवाया गया था दोस्तों। Analyst at the open source intelligence source Belling and Source identified pager as coming from the Gold Apollo. कि ये जो pager है वो गोल्ड अपोलो जो कि यहाँ पे ताइवान बेस्ड कंपनी है जो कि pager को मैन्युफैक्चर करती है, वहीं से इसको मंगवाया गया था। Hezbollah अपने मेंबर को यहाँ पे ये देना चाह रहा था दोस्तों यहाँ पे, क्योंकि वो मोबाइल फोन का तो यूज कर नहीं सकते हैं क्योंकि उनको डर है कि इसको ट्रेस किया जा सकता है, हमारी, अ, जो कॉन्फिडेंशियल जानकारी यहाँ पे है वो यहाँ पे कह लीजिए कि दोस्तों मोसाद के हाथों में चला जाएगा यहाँ पे। चलिए अब यहाँ पे एक बार फिर से यहाँ पे देख लेते हैं।
कि आखिरकार जो hezbollah है वो pager को यूज क्यों करता है। अब pager is a small wireless device, जैसा कि आपने देखा कि फ़ोन की तरह ही ये भी एक वायरलेस डिवाइस होता है जो कि रिसीव कर सकता है, और किसी किसी केस में तो ये सेंड भी कर सकता है, छोटे मैसेज वगैरह होते हैं या फिर जो वॉइस कॉल होता है उसको दोस्तों। Popular in the nineties, eighties and the nineteen nineties, तो आप देख सकते हो 1980 और 1990 के दशक में ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुआ करता था जब यहाँ पे मोबाइल फ़ोन प्रचलन में नहीं आया था दोस्तों। लेकिन धीरे धीरे इसका जो डिमांड है वो 2000 में कम होता चला गया, जैसे यहाँ पे स्मार्टफोन वगैरह ये सब आते चले गए। यहाँ पे इसकी जरूरत ही लगभग लगभग खत्म सी होती चली गई थी मोबाइल फ़ोन के राइज के कारण दोस्तों। लेकिन बहुत सारे जो यहाँ पे, अ, लोग हैं इसको अभी भी यूज कर रहे थे, जैसे कि यहाँ पे हमने मोसाद को देखा। यहाँ पे Hezbollah is known for using the lower tech devices to communicate because unlike mobile phone they can evade location tracking and monitoring by Israeli intelligence. तो आप देख सकते हो यहाँ पे hezbollah के द्वारा इसको क्यों अभी तक यूज किया जा रहा है जब यहाँ पे मोबाइल फोन इतना ज़्यादा प्रचलन में आ गया है, क्योंकि ये जो इजरायली इंटेलिजेंस है मोसाद, इसी इनको काफ़ी ज़्यादा खतरा है कि इजरायली इंटेलिजेंस मॉनिटर कर सकता है जो हमारा लोकेशन है, अगर जो हम मोबाइल फ़ोन का यूज करेंगे तो इसको ट्रैक कर सकता है और हमारी सारी जानकारी यहाँ पे ये ले सकता है दोस्तों। इसी डर के कारण यानी कि लोकेशन ट्रैकिंग और साथ में मॉनिटर ना हो इनका मोबाइल, इसीलिए ये लोग आज भी यहाँ पे क्या यूज कर रहे हैं तो pager को यूज कर रहे हैं। pager जो कि यहाँ पे एक लोअर टेक डिवाइस होता है दोस्तों, हज़ार रुपया में यहाँ पे आ जाता है मोबाइल फोन, तो दस हज़ार बीस हज़ार के करीब यहाँ पे आएगा। इसलिए कहिए कि काफ़ी बड़ी संख्या में यहाँ पे hezbollah के द्वारा इसको ऑर्डर भी किया गया था, क्योंकि लोअर कॉस्ट वगैरह होता है और साथ में ट्रैक वगैरह हो नहीं सकता है, लोकेशन वगैरह कुछ भी किसी को पता चल नहीं सकता है यहाँ पे। Yossi Melman, a co author of the book save peace against Armageddon, said a lot of people in Hezbollah carried this pager, not just top level commander. आप देख सकते हो कि ना केवल जो hezbollah के टॉप कमांडर है वो इस pager को यूज करते हैं, बल्कि hezbollah के सारे लोग यहाँ पे इसको यूज करते हैं दोस्तों। और कह लीजिए कि जब वो फ्रंट लाइन पे यहाँ पे किसी वॉर के अंदर इन्वॉल्व होते तब तो ये करते ही है, या फिर नॉर्मल लाइफ में भी यहाँ पे वो कह लीजिए कि मार्केट वगैरह में भी कहीं पे भी जाते हैं तो ये डिवाइस अपने साथ रखते हैं दोस्तों, क्योंकि कब किसी प्रकार का कोई मैसेज आ जाए यहाँ पे उनके कमांडर की ओर से, इसलिए हमेशा वो अपने पास ही रखते हैं यहाँ पे। और मार्केट के अंदर भी कई सारे यहाँ पे जो hezbollah के मेंबर थे वो यहाँ पे टहल रहे थे और अचानक से वो ब्लास्ट कर जाता है यहाँ पे। और बताया जा रहा है यहाँ पे Lebanon के द्वारा कि हमारे इतिहास में ये सबसे बड़ा आज तक का सिक्योरिटी ब्रीच है दोस्तों। Security breach of this scale is seen by expert as hugely embarrassing and damaging to morale in the militant group. आप देख सकते हो, इसीलिए इसको काफी ज्यादा यहाँ पे इमोरल बताया जा रहा है जिस प्रकार से इसको यहाँ पे यूज किया गया। This would easily be the biggest contingency failure if the Hezbollah has said in a decade. आप देख सकते हो, और ये इसलिए बताया जा रहा है कि hezbollah की ये बहुत बड़ी हार है दोस्तों। उन्होंने कह लीजिए कि यहाँ पे इंटेलिजेंस में भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा वो हार गए यहाँ पे इसराइल से, यहाँ पे इसलिए बोल रखा उनका कहना है कि हम यहाँ पे सबक सिखाएंगे इजरायली, अ, फोर्सेस को, जिस प्रकार से उन्होंने इस प्रकार से यहाँ पे अटैक किया दोस्तों। आप यहाँ पे जान ही गए होंगे कि आखिरकार मोबाइल फ़ोन को क्यों ये लोग यूज नहीं करते हैं, क्योंकि उनको खतरा बना रहता है लगातार, क्योंकि आज जीपीएस का वगैरह सर्विस यहाँ पे यूज किया जाता है मोबाइल फ़ोन के अंदर, तो ईजिली यहाँ पे लोकेशन वगैरह है उसको ट्रैक कर लिया जा सकता है दोस्तों, इसीलिए वहाँ पे इस डर से वो लोग यूज नहीं करते हैं। Hezbollah is well aware of the threat posed by using mobile phone. तो मोबाइल फोन से क्या क्या यहाँ पे खतरे हो सकते हैं इसको लेकर hezbollah काफ़ी, अ, अच्छे तरीके से अवेयर है दोस्तों। In February the group general secretary Hassan Nasrallah Warned supporter their phone were more dangerous than Israeli spies, saying they should break, bury or lock the device in an iron box, है ना। जैसे कि आपने देखा कि फरवरी के महीने में यहाँ पे जो जनरल सेक्रेटरी है दोस्तों, उनका कहना था कि मोबाइल फ़ोन का यूज करना यहाँ पे इजरायली आर्मी से भी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, क्योंकि मोबाइल फ़ोन है आपको ब्रेक कर सकता है, आपको ब्यूरी कर सकता है और साथ में यहाँ पे आपके डिवाइस को पूरी तरह से ये बर्बाद कर सकता है। इसलिए आप इसको बिल्कुल आयरन बॉक्स के अंदर बंद कर दो दोस्तों, यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। इसलिए बहुत सारे जो लोग हैं वो मोबाइल फ़ोन को बिल्कुल भी यूज नहीं करते हैं, खास करके Hezbollah के जो मेंबर है दोस्तों। Mobile phone can be use to track someone location because they regularly ping mast as they move around, allowing their signal to move to different mast in the network. आप देख सकते हो चूंकि वो एक नेटवर्क से जुड़ा हुआ होता है तो लगातार यहाँ पे कह लीजिए कि उसका जो लोकेशन है वो लगातार शेयर किया जाता है दोस्तों ऑल अक्रॉस द यहाँ पर नेटवर्क। इसीलिए काफ़ी आस-, अच्छा आसानी तरीके से मोबाइल फ़ोन को ट्रैकिंग किया जा सकता है यहाँ पे, इसीलिए लोग यहाँ पे pager का यूज कर रहे थे। तो आपने जाना यहाँ पे इस वीडियो में कि pager क्या होता है। तो pager एक कह लीजिए कि यहाँ पे वायरलेस डिवाइस होता है और ये एक लोअर कॉस्ट यहाँ पे टेक होता है दोस्तों यहाँ पे, यानी कि काफ़ी सस्ते दामों पर मोबाइल फ़ोन के जैसा ये कह लीजिए कि उपलब्ध कराया जाता है। लेकिन इसमें कई सारे लिमिटेशन होते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपने देखा कि केवल छोटे वॉइस यहाँ पे मैसेज कर सकते हो या फिर केवल टेक्स्ट कर सकते हो। जनरली यहाँ पे पहले यूज किया जाता था वार्निंग के लिए दोस्तों यहाँ पे, है ना, जैसे कि फायर ब्रिगेड वाले यूज करते थे, मिलिट्री वाले यूज करते थे यहाँ पे, या रेलवे वगैरह ये सब वो सब यूज करते थे यहाँ पे, फोर्सेस वगैरह यूज करते थे। लेकिन यहाँ पे जो Hezbollah है वो काफ़ी बड़ी संख्या में आज भी यहाँ पे इसको यूज किए जा रहे थे और उन्हीं के डिवाइस को जो कि वो अपने सिक्योरिटी पर्पस के लिए, अपने इमरजेंसी के लिए यूज कर रहे थे, वही कह लीजिए कि उनका एक काल बन गया दोस्तों। उसमें एक तरीके से जो यहाँ पे एक्सप्लोजिव डिवाइस था वो यहाँ पे एक्सप्लोड कर गया। तो कैसा लगा आपको जानकारी pager के बारे में जानकर आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए keep learning, keep growing. This is Saurabh signing off next one. Bye bye.